नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज मैं आपको जिस औषधि पौधे के बारे में बताऊंगा उसका नाम है गुड़हल। दोस्तों उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप हमारी आर्थिक मदद करना चाहते हैं, डोनेट करना चाहते हैं तो हमारी डिटेल डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप जा कर के देख लीजिए। आपके द्वारा दिया गया पैसा हम असहाय, गरीब और लाचार बीमारियों की सहायता में करते हैं। दोस्तों ये जो पौधा देख रहे हैं ना, ये फूल आप देख रहे हैं, ये है गुड़हल का फूल। और यह गुड़हल विटामिन सी, कैल्शियम, वसा, फाइबर और आयरन का बढ़िया स्रोत माना गया है। दोस्तों ये गुड़हल के बहुत से फ़ायदे हैं। गुड़हल के अगर ताज़े फूलों को ले लें और लेकर के पीस करके अगर आप अपने बालों पे लगाते हैं तो बाल अति सुंदर होते हैं। जी हाँ दोस्तों, एक दो दिन में नहीं होगा, आपको रेगुलर इसका काम करना पड़ेगा। अगर आपके मुंह में छाले हो गए हैं तब गुड़हल के इन पत्तों को ले ले और लेकर के आप चबाते हैं तो पत्तों को चबाने से छाले खत्म हो जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, जिनको बार बार छाले परेशान करते हैं और जब तक इलाज के कराते हैं जब तक छाले ठीक रहते हैं, पुनः छाले हो जाते हैं। ऐसे में आप गुड़हल के पत्तों को ज़रूर चबाएं और चबा करके निगलना नहीं है, थूक देना है। हाँ, निगलना कब है? अगर वो छाले आपके गले तक है तब। दोस्तों ये जो आप फूल देख रहे हैं, इन फूलों को आप प्रयोग कर सकते हैं अगर आपको ब्लड की कमी है। जी हाँ दोस्तों, जिनको पीलिया रोग हो जाता है या जिसको एनीमिया रोग हो जाता है, उस कारण से आपके शरीर में ब्लड की मात्रा कम होती है। तो ये इसके फूल जो लाल लाल दिखाई दे रहे हैं ना, ये ब्लड को बढ़ाने के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद करते हैं। तो उसमें आप करेंगे क्या, आपको इनको पीस करके और इसका पीना है, पेय बना लें इसको पीस करके इन फूलों को और पीना है खाली। पीने से ब्लड बड़ी तेज़ी से बढ़ता है। दोस्तों साथ ही साथ मैं बता दूं, डाइटिंग करने वाले या गुर्दे की समस्या से पीड़ित व्यक्ति अक्सर इसे बर्फ़ के साथ पर बिना चीनी मिलाए पीते हैं, क्योंकि इसमें प्राकृतिक मूत्रवर्धक गुण होते हैं। जी हाँ दोस्तों, जो गुर्दे के मरीज़ हैं जिनको पेशाब नहीं होता थी ढंग से, तब ऐसे में आप इन पत्तियों को या इन फूलों को पीस करके ज़रूर सेवन करें। यदि चेहरे पर बहुत से मुहासे हो गए हैं तो आप गुड़हल की पत्तियों को ले लें और पानी में उबाल लें और उबाल करके पीस लें और उसमें शहद मिलाकर अगर त्वचा पर लगाते हैं तो बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। ऐसा भी कर सकते हैं आप कि इन गुड़हल की पत्तियों को लेकर के और पीस लें, उसमें हल्का सा नींबू का रस मिला करके और चेहरे पर अगर मालिश करते हैं, यानी कि कील मुहासों पर लगाते हैं, तब भी चेहरा बेदाग और सुंदर बनता है और चेहरे के कील मुहासे दूर हो जाते हैं। गुड़हल के फूल ले लें और फूल को लेकर के आप भपके में डाल करके अर्क निकाल लें। फूल बड़ी मात्रा में ले लें, साथ में गुड़हल के फूल हो और साथ में आपके फूल होने चाहिए गुलाब के। दोनों फूल लेकर के भपके में डाल करके अर्क निकाल लें। यह अर्क अगर एक एक ढक्कन पीते हैं ना तो दिल के लिए अति उत्तम काम करता है। दिल की बीमारी में, एंजाइना पेन में, या बीपी हाई होता हो, या फिर दिल की धड़कन बढ़ती हो, दिल कमज़ोर हो, इत्यादि बीमारियों में फ़ायदेमंद होता है। बहुत ज़्यादा अच्छा काम करता है ये दिल की बीमारियों में। दोस्तों, गुड़हल से बनी चाय को अगर प्रयोग करते हैं आप तो ये गुड़हल सर्दी, जुकाम और बुखार आदि को ठीक करने के लिए मददगार होता है। आप इनकी पत्तियों को ना डालें चाय में, आप इनके फूलों को डालें। ये जो फूल देख रहे हैं आप, मैं दिखा देता हूँ। ये जो फूल की पंखुड़ियाँ हैं और ये जो फूल हैं लाल लाल कलर के, इन फूलों को आप अपनी चाय में डालें तो चाय अच्छी बनेगी और बहुत ज़्यादा बेहतरीन होती है सर्दी जुकाम खांसी को दूर करने के लिए। दिल को तरोताज़ा रखती है, शरीर में गर्मी को शांत करती है और ब्लड सर्कुलेशन को बनाए रखती है। दोस्तों, ये जानकारी है गुड़हल के बारे में। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और हाँ दोस्तों, हमारी बैंक डिटेल डिस्क्रिप्शन में है, ज़रूर चेक करें। और अगर आप डोनेट करना चाहते हैं, आर्थिक मदद करना चाहते हैं जिससे गरीब, असहाय और बीमार लोगों की हम मदद कर सकें, तो अपनी इच्छा से डोनेट ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।